अभी तक अपने फॉरेस्ट mensuration पे दो लेक्चर हो चुके हैं। अब उसका जो थर्ड वीडियो है इसमें ज़्यादा कुछ डिस्कस नहीं करेंगे, केवल दो चैप्टर को डिस्कस करेंगे। उसमें एक तो है पेड़ों की जो एज है उसे कैसे कैलकुलेट करते हैं, और दूसरा आएगा कि पेड़ों में जो ग्रोथ होती है उसको कैसे निकालते हैं, कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो पहले हम एज वाले मैटर को डिस्कस करते हैं। आपको एज कैलकुलेट करने की ज़रूरत कहाँ है और क्यों है, पहले तो इसी मुद्दे पर बात कर लेते हैं। हमारे पास जो जंगल हैं, जंगल काफ़ी बड़े होते हैं, नेचुरल हैं, और हमें नहीं पता होता है कि कौन सा पेड़ कब उगा था, क्योंकि हर पेड़ जंगल में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने ही नहीं लगाया होता, कुछ नेचर ने भी काम किया होता है। तो इन that case अगर आपको पेड़ की एज पता है, उसकी हाइट पता है, तो आप ये डिसाइड कर सकते हो कि इस पेड़ को हार्वेस्ट कब करना है, यानी कि इसकी फिलिंग कब करनी है। तो ऑब्वियसली आप उसकी जो फिलिंग करोगे वो उसकी मैच्योरिटी पर ही करोगे। और आपको अगर ये पता है कि इसकी एज अभी कितनी है तो आप बता सकते हो कि अच्छा अभी इसकी पैंतीस साल हुई है, इसको हार्वेस्ट करने का टाइम पीरियड पचास साल है, तो हम अगले पंद्रह साल बाद काटेंगे, इसे अभी नहीं काटना है। तो इस टाइप से आप मैं उसकी एज कैलकुलेट करते हो। अब एज कैलकुलेशन की बात की जाए तो आपको पेड़ हमेशा दो टाइप के मिलेंगे, या तो ऐसे पेड़ मिलेंगे जो अभी जंगल में खड़े हुए हैं, या फिर सपोज ऐसा है कि कोई फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में इलीगल फिलिंग हो गई और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने बाद में उस लकड़ी को पकड़ लिया होगा उनसे और उसे वहाँ से इकट्ठा करके आए और फॉरेस्ट डिपो में पटक दी। स्टोरेज का जो एरिया है जिसे फॉरेस्ट डिपो बोलते हैं उसमें डाल दी, उसे स्टोर करके रख दी। तो यहाँ पर अगर आपको एज कैलकुलेशन करना है तो कैसे करोगे? तो एक तो स्टैंडिंग है ट्री आपके और दूसरे है फील्ड ट्री। अब फील्ड ट्री की अगर काउंटिंग की जाए तो एक बहुत सिंपल सा तरीका है। आपने कभी देखा होगा कि जैसे कोई स्टेम है, मतलब ट्री का लॉग है, ये ट्री है, इसका ये रहा लॉग, इस साइड देखोगे तो यहाँ गोल गोल सी रिंग्स बनती हैं। ये जो रिंग्स होती हैं इनको हम बोलते हैं एनुअल रिंग्स। क्या बोलते हैं? Annual rings. ये कैरेक्टर ये होता है ट्री का कि उनमें एक एनुअल रिंग हर साल बनती है, यानी कि अगर किसी पेड़ में पचास रिंग्स हैं तो इसका मतलब है कि उस प्लांट की जो एज है वो फिफ्टीन ईयर है। ये मैं स्टैंडर्ड बोल रहा हूँ, वेरिएशन होते हैं। दूसरा, अब ये तो हमने फील्ड ट्री का बता दिया, अब दूसरे में क्या आएंगे, वो पेड़ जो अभी तक खड़े हुए हैं, तो उनको खड़े हुए पेड़ों का क्या किया जाए, उनकी एज कैसे कैलकुलेट किया जाए। तो खड़े में दोनों ही कंडीशन के पेड़ हैं, एक वो है जो नेचुरल नेचर ने उगाया है और दूसरे वो हैं जिन्हें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने उगाया है। तो अगर जिन्हें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने उगाया है तो होगा क्या कि उन्होंने जहाँ भी प्लांटेशन की होगी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने, एक वहाँ पर बड़ा सा फट्टा लगा के आ जाते हैं, एक नोटिस बोर्ड लगा के आ जाते हैं, जिसमें वो बताते हैं कि ये कौन-कौन सी स्पीसीज यहाँ लगाई गई है, कब लगाई गई है, कौन से मेथड से, मतलब स्क्वायर है, लीनियर है, कॉन्क्वेंशियल प्लांटेशन है, किस मेथड से लगाई गई है, और यहाँ के जो पेड़ है वो कहाँ कहाँ से आए हैं। तो इस टाइप का जो रिकॉर्ड होता है वो आपको रिकॉर्ड ही बता देता है कि इस एरिया में जो प्लांट है वो इस सपोज यहाँ के एरिया के प्लांट है वो 1985 में लगाए गए थे, तो आप समझ सकते हो कि यहाँ के जो प्लांट है वो लगभग thirty four thirty five year के हो चुके हैं। एक तो ये मेथड है। दूसरा मेथड क्या है कि आप जब पेड़ को देखते हो, सपोज एक 20 मीटर हाइट का टीक का प्लांट है, तो आप बोल दोगे कि हो सकता है ये प्लांट 15 साल का हो या 18 साल का हो या 20 साल का हो, लेकिन ये कंफर्म है कि आप ये नहीं बोलोगे कि ये 2 साल का है या 5 साल का है। क्यों? क्योंकि आपको मालूम है कि प्लांट की एक ग्रोथ रेट होती है, कोई भी प्लांट 2 साल में इतना बड़ा नहीं हो सकता। तो एक जो हमारी जनरल अपीयरेंस है, जिन लोगों को इस फील्ड में काफ़ी एक्सपीरियंस है, वो उनके जो शेप है और साइज है उसको देख करके भी उसकी प्लांट की जो एज है उसे बता सकते हैं। तीसरा होता है डायमीटर एज कर्व। ये जो डायमीटर एज कर्व है इसे बनाया जाता है। बनाते कैसे हैं? जैसे कि हमने, हमारे कोई पूर्वज रहे होंगे जिन्होंने 1960 के टाइम से इस फील्ड में काम किया, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में। उन्होंने कहीं एक टीक का पेड़ लगा दिया, किसका? टीक का, और उन्होंने उसका ऑब्जर्वेशन लेना शुरू किया। यहाँ पर उन्होंने एज ले ली और यहाँ पर उसने, उन्होंने उसका ले लिया डायमीटर। उन्होंने देखा कि पहली साल में इसका जो डायमीटर था वो ये था, दूसरी साल में उसका डायमीटर ये रहा, तीसरी साल में उसका ये रहा, चौथी साल में उसका ये रहा। तो इस टाइप से वो हर साल लेते गए और उन्होंने 40 ईयर का एक टाइप से डायमीटर एज कर्व बना दिया। किसका बनाया उन्होंने? ये टीक का। तो इस टाइप से हमारे पास ये टीक का एक लोकल डायमीटर एज कर्व मिल गया। ये पूरे इंडिया में तो काम नहीं करेगा, लेकिन जिस लोकेलिटी में ये बनाया गया उस लोकेलिटी के प्लांट के लिए अच्छा काम करेगा। किसकी? टीक स्पीसीज के लिए, सभी के लिए नहीं, केवल टीक के लिए काम करेगा, क्योंकि ये टीक की ही परफॉर्मेंस का है। क्योंकि ग्रोथ जैसे बोला जाए तो आपकी ग्रोथ, एनिमल की ग्रोथ, एलिफेंट की ग्रोथ अलग-अलग होती है, वैसे ही पेड़ों की ग्रोथ भी अलग-अलग होती है। तो एक स्पीसीज का डाटा दूसरे को यूज नहीं किया जा सकता। तो इस टाइप से अगर आपके पास किसी प्लांट का डायमीटर एज कर्व है तो आप एरिया में जाओगे फॉरेस्ट में और कोई भी प्लांट पकड़ लोगे टीक का, और उसका अगर आपको डायमीटर मिल गया तो आप डायमीटर जैसे अपने मीटर टैप से निकाल ही लेते हैं, तो डायमीटर कैलकुलेट करके आप बता सकते हैं कि इसकी एज क्या है। तो तीन मेथड तो अपने ये हो गए, कौन सा? एग्जिस्टिंग रिकॉर्ड्स है, डायमीटर एज कर्व है और उसकी जनरल अपीयरेंस है। अब चौथा मेथड क्या है कि बहुत सारे प्लांट में एक आदत होती है। आदत क्या है? जैसे कि अगर कॉनिफर्स की बात की जाए तो उन, उनमें हर साल एक ब्रांच का फॉर्मेशन होता है। एक ब्रांच ना होकर के वहाँ पर एक ब्रांच का वर्ल बनता है। एक टर्म याद रखो, इसे क्या बोला गया? Whorl, W H O R L. Whorl का मतलब ये होता है कि जैसे अपना नॉर्मल में अपन देखते हैं कि कोई प्लांट होता है, कोई स्टेम है मेनली, तो उससे एक साइड कोई एक पत्ती निकल आती है, एक जो नोड है गांठ पे एक।
इस टाइप की। कुछ प्लांट में होती है कि हर गांठ पे दो पत्तियाँ होती हैं और कुछ प्लांट ऐसे होते हैं कि जिनकी गांठ पे दो पत्तियाँ भी नहीं होकर बहुत सारी पत्तियाँ ऐसी उसे गोल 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 सर्कल में बनी होती हैं। तो ये जो इस टाइप की स्ट्रक्चर बनती है जहाँ ये बहुत सारी पत्तियाँ एक ही गांठ पे उसे पूरे सर्कल में घेर लेती हैं, इसे बोलते हैं अपन वर्ल। अब ये पत्तियाँ भी बनाती हैं और ब्रांचेज भी। कॉनिफर्स में यही काम करती हैं ब्रांचेज। वहाँ पर एक ही नोड से लगभग सात आठ ब्रांचें निकल आती हैं। तो कॉनिफर्स में क्या होता है कि हर साल एक वर्ल बनता है। अब अगर आपको कोई पेड़ मिल गया और आपने उसके ऊपर से लेकर नीचे तक के वर्ल को काउंट कर लिया तो आपको समझ में आ गया कि इस पेड़ की एज कितनी है। अगर आपको दस वर्ल मिले तो आप समझ गए कि इसकी पेड़ की जो एज है वो टेन ईयर है। दूसरा है अपना एग्जाम्पल में बोरेसस फ्लेवेरीफेरा, बोरेसस फ्लेबेलीफर, ये है ताड़पत्र, नाम याद रखना ताड़पत्र, इसका साइंटिफिक नेम है ये ताड़पत्र का। इसमें क्या होता है, इसी टाइप से लीव की लीव्स जो है, यहाँ पर तो ब्रांचेज की वर्ल बनती थी कॉनिफर्स में, यहाँ बनती है लीव्स की, पत्तियों की वर्ल बनती है। और अब क्योंकि पत्तियों की बनी तो वो कुछ झड़ जाती है, तो उनके झड़ने के बाद भी वहाँ पर उस वर्ल की जो मार्किंग है वो बच जाती है। तो आप क्या करोगे, अगर नीचे से ऊपर तक काउंटिंग करोगे तो इसके वर्ल को काउंट कर लो, जितने वर्ल मिल गए आपको उसकी एज उतनी है। अगर इस प्लांट में सेवेंटी वर्ल मिल गया मतलब इसकी सेवेंटी ईयर इसकी एज है। तो एक मेथड अपना ये हो गया। इसके अलावा भी कुछ इशू है। इशू क्या है, जैसे मैंने बोला कि जंगल में प्लांट तो नेचर भी उगाता है। आप जंगल में गए, आपको कोई स्पीसीज मिल गई, बहुत मस्त स्पीसीज थी, बट आपको उसकी एज नहीं पता, कोई पुराना रिकॉर्ड भी नहीं है, वो स्पीसीज वर्ल्ड भी नहीं बनाती है। आपके पास एक मेथड ये भी था कि आप काट करके देख लो एनुअल रिंग, मान के चलो वो ट्रॉपिकल की है, उसमें एनुअल रिंग भी नहीं बनती है, तब आप क्या करोगे? तो उसका एक मेथड आता है जिसे बोलते हैं थ्री पीरियोडिक मेजरमेंट। इसमें क्या करते हैं, पहले मेथड समझते हैं। सपोज एक प्लांट था ए, ए की आपने क्या किया 2010 में इसकी जो प्लांट जो लगा था इसकी हाइट भी मेजर किया और इसकी डायमीटर भी मेजर कर लिया। इसके बाद आप आए 2015 में, आपने यही डाटा दोनों फिर से लिए और फिर 2020 आया आज का ज़माना, तो आपने यही तीन डाटा इसके फिर से लिए, कौन सा, डायमीटर और हाइट का दो डाटा। अब आप देखोगे कि पाँच साल में इसकी ग्रोथ कितनी हुई और इस पाँच साल में ग्रोथ कितनी हुई। कोई भी डाटा ले लो, चाहे आप डायमीटर के हिसाब से कैलकुलेट कर लोगे चाहे हाइट के हिसाब से। अगर ज़्यादा एक्यूरेसी कर ली तो फिर दोनों ही के हिसाब से अपन कैलकुलेट कर लेते हैं और दोनों से जो, दोनों से अलग-अलग जो रिजल्ट आते हैं उनका फिर मीन ले लेते हैं, दोनों का मिड। तो यहाँ पर क्या करेंगे, आपको एक बात समझ में आ गई कि इनकी पाँच साल में क्या इंक्रीमेंट हो रही है।
फिर इसका एक फार्मूला आता है जिसमें हम करते हैं लॉग, जिसे सपोजली ये जो पाँच साल का ये है, ये सेकंड पीरियड है और ये है फर्स्ट पीरियड, तो यहाँ पर लेंगे लॉग टू माइनस लॉग वन, फिर यहाँ पर कुछ डिवाइडेड कर देंगे। इस टाइप से एक फार्मूला बनता है इसका, और उस फार्मूले में हम पुट करके हमें ये पता पड़ जाता है कि इस पेड़ की एज कितनी है। अब यहाँ पर फार्मूला आपके नोट्स में इसलिए नहीं दिया गया क्योंकि इतनी टिपिकल्टी की हमें ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन जो आईसीआर की तैयारी कर रहे हैं, आईसीआर वालों को ये फार्मूला मालूम ही होना चाहिए, क्योंकि उनके एग्जाम में तीन चार बार पूछा जा चुका है, एसआरएफ में भी और नेट में भी। अब यहाँ तक तो अपन ने कर लिया। एक मेथड और होता है जो अपने कटे हुए पेड़ हैं उनके, हालांकि अपन जो स्टैंडिंग पेड़ है उनके साथ भी करते हैं। खड़े हुए पेड़ों के क्या कर लेते हैं हम, खड़े हुए हैं पेड़, उनकी एनुअल रिंग काउंट कर लेते हैं। तो पहले समझते हैं कि एनुअल रिंग क्या होती है, वो आपको समझ में आ गया होगा। ये जैसे पेड़ था, इसमें ये एनुअल रिंग थी। अब जो कटा हुआ पेड़ है उसमें तो हम एनुअल रिंग सीधी की सीधी काउंट कर सकते हैं, लेकिन जो पेड़ अभी खड़ा हुआ है तो उसमें भी हम एनुअल रिंग से निकाल सकते हैं उसकी एज। कैसे करते हैं, उसके लिए अपन एक इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, उसे बोलते हैं प्रेसलर इंक्रीमेंट बोरर। नाम याद रखो, प्रेसलर इंक्रीमेंट बोरर। प्रेसलर क्यों? क्योंकि इसे प्रेस करते हैं। इंक्रीमेंट का मतलब ग्रोथ और बोरर का मतलब क्या है कि यहाँ पर होल कर देता है। ये क्या करेगा इंस्ट्रूमेंट, यहाँ पर इसके अंदर डालेंगे, यहाँ पर छेद करेगा और इससे अंदर की एक लकड़ी की एक ट्यूब निकाल लेगा, और ये ट्यूब जो है वो बिल्कुल वही है जो यहाँ पर पिक्चर में दिखा दी। इसमें क्या होगा, पूरी की पूरी एनुअल रिंग है। अब एनुअल रिंग है, एनुअल रिंग को काउंट कर लो, आपने एज इसकी कैलकुलेट हो गई। तो आपको प्रेसलर इंक्रीमेंट बोरर वाला काम समझ में आ गया। इस पर एक जो वीडियो होगा उसे भी देख लेते हैं।
There are three parts to the increment borer: the handle, the extractor, and the bit. When assembling the borer, you want to make sure you put the bit through the correct side of the handle, with the clip being able to attach to the rectangular end of the bit. When taking a sample, you want to be about four and a half feet up from the ground. Then, place the drill end of the bit on the center of the tree. You might want to first try in a fissure of the bark. Once you have a good starting place, begin turning the handle clockwise, making sure to put your weight into it, applying firm and even pressure as you turn the handle.
If you want, using the extractor is a good way of measuring how far you have drilled into the tree, using the handle as an initial reference. Once you are about halfway through the tree, insert the extractor concave side down into the open end of the bit. Push the extractor all the way into the bit, then make one half turn counterclockwise. This is to break the core that you drilled free from the rest of the trunk. Be careful at this point because if you turn the handle too far, you risk damaging the extractor. After turning, carefully remove the extractor from the bit, keeping a slight upward angle in order to grab onto the tree core. Keep at least one hand underneath it as you pull out to catch any sample material that might fall from the extractor. Depending on the type of tree you are boring into, this step might require some extra pulling force. If you leave the bit in the tree for too long, the tree sap can harden around it, making it very difficult or nearly impossible to remove. And so, be sure to remove it right after you retrieve your sample. Simply do so by turning the handle in the opposite direction that you drilled into the tree until the bit leaves the bark.
अब आते हैं इस पर क्वेश्चन कि जो ट्री है उसकी एज कैसे डिटर्मिनेट करते हैं, मेजर करते हैं। तो फिर अपने ये आता है इंक्रीमेंट बोरर से कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक है अल्टीमीटर और दूसरा है हाइग्रोमीटर। अल्टीमीटर जो है वो निकालते हैं अपन अल्टीट्यूड, अल्टीट्यूड मीन्स ऊंचाई, तो उसका यहाँ कोई पर्पज है नहीं। दूसरा है हाइग्रोमीटर, हाइग्रो का मतलब होता है हाइग्रोस्कोपिक, मतलब वाटर को खींचने वाला। तो हाइग्रोमीटर है, इससे हम निकालते हैं ह्यूमिडिटी, एयर में कितनी ह्यूमिडिटी है। सेक्सटेंट से भी कुछ निकालते हैं, इसका मुझे याद नहीं आ रहा क्या है ये, बट पढ़ा है तो छोड़ो। अब यहाँ पर ये क्वेश्चन है, ये क्या है, ये वही है थ्री पीरियोडिक मेजरमेंट वाला। अब इसमें इन्होंने डाटा दे रखा है कि 91 में डाटा लिया है, फिर 96 में डाटा लिया है, फिर 2001 में डाटा लिया है। इनके बीच के जो डिफरेंस है वो भी दे रखा है। करना यही था कि इसे उस फॉर्मूले में पुट करो और एज कैलकुलेट कर लो। जैसा मैंने बोला कि इसे सिविल सर्विस वालों को यानी कि ACF exam वालों को इसे नहीं देना है, आईसीआर वाले इस फॉर्मूले को याद रखेंगे, फॉर्मूले बुक में देख लेना इसे। अब इसके अलावा जो बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे इसी पे, वो सब के सब एक ही बात पे चलेंगे कि एज कैसे करेंगे, फील्ड ट्री की होगी या स्टैंडिंग ट्री की होगी। और ज़्यादातर में जो मेथड है सिंपल से हैं और सभी में प्रेशर इंक्रीमेंट बोरर पे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं, वो सभी उसी पे कर लेना। अगर किसी में कोई कन्फ्यूजन होता है तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं इसमें।
यहाँ पर वही है, Pressler increment borer is use to determining the age और डायमीटर इंक्रीमेंट। तो एज तो अभी बता दिया, अब डायमीटर इंक्रीमेंट में कैसे यूज करते हैं प्रेसलर इंक्रीमेंट बोरर को, जो अगला चैप्टर आएगा उसमें से पढ़ेंगे। दूसरा, Pressler increment borer is use to determine age of tree, सही है। इंक्रीमेंट ऑफ ट्री, हाँ ट्री में कितना इंक्रीमेंट है इसके लिए भी करते हैं, हाइट ऑफ ट्री का पर्पज नहीं है। तो यहाँ इंक्रीमेंट ऑफ ट्री है और एज ऑफ ट्री, यहाँ पर दोनों ही आंसर इसके राइट हो जाते हैं। इंक्रीमेंट कैसे निकालेंगे, उसके डायमीटर इंक्रीमेंट, जब इन्होंने स्पेसिफिकेशन नहीं दिया तो यहाँ पर अपन डायमीटर इंक्रीमेंट को भी ले सकते हैं और डायमीटर इंक्रीमेंट उससे यूज कर लेते हैं, जैसे यहाँ पर ऊपर ही तो किया अभी। अब यहाँ पर क्योंकि इनने दे तो रखा है, अब जब इनने आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपको एक ही लगाना, तो यहाँ पर फिर अपने एज के पास ही अपन को सिलेक्ट करना पड़ेगा, नहीं तो फिर कोर्ट केस करो, कौन जाए इनके पास केस लड़ने। कर लेना, नीचे वाले में भी वही चीज़ चलेगा, अपना ये आंसर इसी पर आएगा। अब अगला चैप्टर देख लेते हैं, वो है ट्री ग्रोथ डिटर्मिनेशन। इसमें हम ये देखेंगे कि आखिर जो प्लांट हैं या अपने जो ट्रीज हैं उनमें कितनी ग्रोथ होती है। जैसे कि आपको पता है कि ट्री जो है अगर आप आज लगा दोगे तो अगले 20 साल बाद वो बहुत बड़ा पेड़ बन जाएगा। ठीक है, 20 साल बाद पेड़ बनेगा तब बनेगा, लेकिन वो 20 साल में ऐसा नहीं कि अगर मैंने आज लगा दिया और कल ही वो बड़ा पेड़ बन जाएगा। वो धीरे धीरे ग्रोथ करेगा, उसकी हाइट है, उसका जो डायमीटर है वो धीरे धीरे बढ़ेगा। तो 20 साल में वो कितना बढ़ रहा है या हर साल उसमें कितनी वृद्धि हो रही है, कितनी ग्रोथ हो रही है, उसको मेज्योर करना वही इस चैप्टर का ऑब्जेक्टिव है। हम ऐसा क्यों करना चाहते हैं, इसके पीछे है कि सपोज मार्केट में कोई स्पेसिफिक साइज के टिम्बर की डिमांड है, उस स्पेसिफिक साइज के टिम्बर को प्रोडक्शन में अपन को कितना टाइम लगेगा ये कैसे पता पड़ेगा, जब हमें उसकी ग्रोथ रेट पता होगी। तो इसमें हम सबसे पहले तो ये देख लेंगे कि ग्रोथ से रिलेटेड जो टर्मिनोलॉजी है उनको यहाँ डिस्कस कर लेंगे। ये टर्मिनोलॉजी जब फॉरेस्ट मैनेजमेंट पढ़ेंगे तब भी वापस यही आएगी, तो यहाँ कर लेंगे तो वहाँ हेल्प हो जाएगी थोड़ी। इसके बाद जो ट्री के जो डिटर्मिनेशन है हम उसे कैसे करते हैं, तो यहाँ पर हम जो स्टम्प एनालिसिस, स्टेम एनालिसिस और इंक्रीमेंट बोरर जो है उनको कर लेंगे। तीसरा, जैसे यहाँ पर तो वो हैं जिनमें एनुअल रिंग फॉर्मेशन होता है, कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिनमें एनुअल रिंग फॉर्मेशन नहीं होता, तो फिर उनका वही है कि वो तीन पीरियोडिक मेजरमेंट जो बोला था उसी तरीके से हम किसी की एज निकाल सकते हैं। और एक बार एज निकल आई तो हमें समझ में आ जाता है कि इस एज में प्लांट की ये हाइट है, ये डायमीटर है, अगले पाँच साल बाद इसकी ये हाइट ये डायमीटर है। तो इस टाइप से हम एक डाटा कलेक्ट कर लेते हैं, तो उसके थ्रू हम डिटर्मिनेट कर लेते हैं कि आखिर इस पर्टिकुलर वॉल्यूम तक इस प्लांट को पहुंचने में कितना टाइम लगेगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ये जो ग्रोथ है या जो इंक्रीमेंट है इससे रिलेटेड टर्मिनोलॉजी। तो इसमें सबसे पहले हम तीन टर्म समझ लेते हैं, जिसमें एक है इंक्रीमेंट और दूसरा है इंक्रीमेंट परसेंटेज।
सपोज आप कहीं जॉब कर रहे हो, आज आपको जो सैलरी मिली है वो मिली है आपको सौ रुपये। इस मंथ की जो सैलरी है वो है सौ रुपये और अगले मंथ आपकी जो सैलरी है वो आती है आपको एक सौ पाँच रुपये। तो आपकी जो इंक्रीमेंट है वो कितना हुई, वो है आपकी पाँच रुपये। ये जो पाँच रुपये है ये आपकी इंक्रीमेंट है। अब ये इंक्रीमेंट जो है इसे आप बहुत सारे एस्पेक्ट में लेकर समझ सकते हो। जैसे अगर आपकी जॉब जो है वो 2010 में लगी है और आज 2020 चल रही है, अगर आप ये देखते हो कि 2010 में आपको सैलरी मिलती थी सौ रुपये, आज जो आपकी सैलरी मिल रही है वो दो सौ रुपये मिल रही है, तो इस पीरियड में आपका जो इंक्रीमेंट परसेंट, ये जो इंक्रीमेंट है वो कितना हुआ। तो इस पीरियड में आपका जो इंक्रीमेंट है वो तो हुआ आपका सौ रुपये, क्योंकि दो सौ में से सौ घटा दोगे तो सौ हुआ। लेकिन अगर आपने इसे पीरियोडिक एनुअल बोला कि इसमें हर साल कितनी बढ़ी, तो सौ में से दस का डिवाइड कर दोगे तो ये आएगा दस रुपये। हर साल आपकी जो सैलरी सौ रुपये थी उसमें हर साल दस रुपये जुड़ते गए, तो इस टाइप से आपका दस रुपये हर साल बढ़े हैं सैलरी में, तब जाके आज दो सौ हुई है। तो इसे हम बोलते हैं पीरियोडिक एनुअल इंक्रीमेंट। अगर यही इंक्रीमेंट कोई जब से वो जॉब पे लगा है, यानी कि कोई प्लांट है, अगर उसे आज लगा दिया, आज से लेकर उसके बुढ़ापे तक का एकदम किसी भी पर्टिकुलर एज तक का, चालीस साल या पचास साल, किसी पर्टिकुलर एज तक का पूरे को जोड़ करके उसकी एज से डिवाइड कर दे, तो जो वॉल्यूम निकलेगा वो होगा उसका मीन एनुअल इंक्रीमेंट। कि आज ये पेड़ पचास साल का हुआ है, इसका मतलब है इसमें हर साल इतने मीटर क्यूब लकड़ी बढ़ी है, तब ये आज के एज पे पहुंचा है। और करंट का मतलब किसी पर्टिकुलर एज पे ही कैलकुलेट करना। नहीं समझ में आया होगा तो फॉरेस्ट मैनेजमेंट में हम इसे और डिटेल में पढ़ेंगे, क्योंकि ग्राफिकल प्रेजेंटेशन चलेगा वहाँ। दूसरा आता है इंक्रीमेंट परसेंटेज। इंक्रीमेंट परसेंटेज का मतलब क्या है, जैसे आपकी सैलरी सौ रुपये थी और वो एक सौ पाँच हो गई, तो इंक्रीमेंट कितना हुआ, पाँच का। लेकिन अगर परसेंटेज के हिसाब से देखेंगे तो पाँच रुपये जो है वो सौ का कितना परसेंट है, वो पाँच परसेंट है। तो इंक्रीमेंट परसेंटेज कितना बना, वो बना आपका पाँच परसेंट। तो यहाँ पर आपको समझ में आया होगा कि इंक्रीमेंट क्या होता है और इंक्रीमेंट परसेंटेज क्या होता है। अब पेड़ों में जो इंक्रीमेंट परसेंटेज है इसकी कैलकुलेशन के लिए तीन मेथड है। एक है प्रेसलर, दूसरा है कंपाउंड इंटरेस्ट और तीसरा है स्नीडर फार्मूला। ये तीनों ही फार्मूला को आप चाहे कैसे भी करें, लेकिन तीनों को ही याद रखना है, रट्टा मारना ही है। पहला आता है प्रेसलर फार्मूला। अब देखो अपन जनरली क्या देते हैं, या तो डायमीटर में देखेंगे या वॉल्यूम में देखेंगे, दो ही में बेसिकली अपन इंक्रीमेंट को देखते हैं। तो डायमीटर इंक्रीमेंट परसेंटेज की अगर बात की जाए तो स्नीडर, ये जो प्रेसलर फार्मूला है इसमें होता है two hundred upon N Two hundred upon N capital D minus small D capital D plus small D. ये क्या होगा कि मान के चलो आपसे बोला कि ये डायमीटर इंक्रीमेंट परसेंटेज देखना है, एक है आपका 2010 और ये दूसरा डेट है 2020 का, कि इनके बीच में क्या हुआ, तो 20 में सबसे ज़्यादा वाला होगा। आपकी सैलरी अगर यहाँ सौ रुपये थी, यहाँ पर आपकी 200 हो गई, तो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम यही होगा, मतलब ये कैपिटल डी। ये जो पुराना डाटा है इसे देखते हैं स्मॉल डी। अब आपको यहाँ याद क्या रखना है, जो सबसे ज़्यादा याद रखने वाली बात है, क्योंकि इसी में क्वेश्चन आएंगे। ये है सबसे ऊपर है 200, उसे डिवाइड करते हैं एन से। एन अगर ये सपोज 10 साल का है तो ये अपना एन क्या हो गया 10। ये है इंटू, प्लस नहीं है, ये गुणा है। इसके बाद यहाँ पर क्या होगा, कैपिटल डी पहले आएगा, उसमें से माइनस करेंगे स्मॉल डी, और यहाँ पर capital D plus small D. देखो परसेंटेज निकालेंगे तो यहाँ पर जब कैपिटल डी में से स्मॉल डी हटाएंगे तो ये कैसे निकलेंगे, जैसे 200 में से 100 घटा देंगे तो यहाँ ऊपर आ जाएंगे 100 और नीचे आ जाएंगे 300। मतलब बड़ी अमाउंट नीचे रहेगी, जो भारी अमाउंट है वो नीचे रहेगी, स्मॉल अमाउंट रहेगी ऊपर। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इस जो फॉर्मूला है ये कम से कम 10 से 15 बार पूछा जा चुका है और वो इस फॉर्मूले को उल्टा कर देते हैं। कई बार एन डिवाइडेड बाय 200 कर देंगे या 200 बाई एन रहेंगे, लेकिन यहाँ प्लस माइनस के साथ छेड़ाखानी कर देंगे तो कन्फ्यूजन हो जाता है और एग्जाम में गलत कराते हैं। मैंने बोला ना ये फॉर्मूला कम से कम 15 से 20 बार पूछा जा चुका है, दर पूछा गया, ऑलमोस्ट हर दूसरे तीसरे पेपर में आया। अगर यहाँ पर डायमीटर की जगह अपन वॉल्यूम ले लेंगे तो यहाँ पर डी की जगह भी आ जाएगा, थिंक जो है रिमेनिंग थिंक है वो सेम रहेगी। तो ये है प्रेसलर फार्मूला। एक तो ये आपको याद रखना कि ये प्रेसलर फार्मूला है, दूसरा ये फार्मूला क्या है। वैसे ही आता है कंपाउंड इंटरेस्ट फार्मूला, ये आपने मैथ और रीजनिंग वाले में सही से पढ़ा होगा, वही है। यहाँ पर होगा hundred capital D by small D, bracket में होगा one upon N minus one. ये फार्मूला है, इसे बोलेंगे अपन कंपाउंड इंटरेस्ट फार्मूला। ये भी किसमें होगा, इंक्रीमेंट परसेंटेज का। अगर यहाँ पर डायमीटर ले रहे हैं तो यहाँ पर कैपिटल डी स्मॉल डी आ जाएगा, अगर यहाँ पर वॉल्यूम होगा तो यहाँ कैपिटल वी और स्मॉल we हो जाएगा। तो प्रेसलर हो गया, कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया। तीसरा फार्मूला है वो है स्नीडर फार्मूला, ये भी दर पूछे गए हैं तीनों। यह है 400 अपॉन एन डी, ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। ये है केवल डायमीटर इंक्रीमेंट के लिए, वॉल्यूम के लिए नहीं। अब डायमीटर के लिए क्यों है इस बात को समझते हैं। प्लांट में कितना ग्रोथ कर रहा है हर साल, ये कैसे समझ में आएगा। तो इसका बोला कि जैसे कोई प्लांट है, मतलब पेड़ खड़ा होगा ऐसा, तो उसका जो स्टेम है उसके क्रॉस सेक्शन को यहाँ ले लिया। यहाँ पर क्या करेंगे, जो प्रेसलर इंक्रीमेंट बोरर है उसको यहाँ इंजर्ट करेंगे और यहाँ से इसका जो एक सेंटीमीटर वाला पार्ट है उसे निकाल लेंगे। सेंटीमीटर या इंच कोई भी ले लेंगे, या तो एक सेंटीमीटर लेंगे या एक इंच लेंगे, और उसे यहाँ पर लेकर के उसमें काउंट करेंगे नंबर ऑफ एनुअल रिंग।
और डी मतलब वो डायमीटर, मतलब जो बाहर का एक सेंटीमीटर या तो एक सेंटीमीटर है या एक इंच है, तो उसके हिसाब से यहाँ हम डायमीटर इंक्रीमेंट परसेंटेज निकाल लेते हैं। अगर यहाँ पर अपन ने इंच ले लिया तो इंक्रीमेंट परसेंटेज यहाँ फिट में निकलेगा, अगर यहाँ सेंटीमीटर ले लिया तो यहाँ पर अपना जो आएगा वो मीटर क्यूब में निकल आएगा। ये स्नीडर फार्मूला यहाँ याद रखना, वो कई बार 400 नीचे कर देते हैं और एन डी ऊपर कर देते हैं। अब इस पर क्वेश्चन क्या है, total increment put on up to given age divide by age, इसे देख लेना, मीन एनुअल इंक्रीमेंट है उसका और कुछ ज़्यादा है नहीं। मीन एनुअल इंक्रीमेंट को ही एक्सप्लेन किया, उसकी जो डेफिनेशन है वही सीधी रख दी है। अब जो इंक्रीमेंट है ठीक है, यहाँ तो अपन ने बेसिक समझ लिया कि इंक्रीमेंट होता क्या है और इंक्रीमेंट परसेंटेज होता क्या है। अब अपना मेन थीम आती है इसको एक्चुअल में कैलकुलेट करना। तो कैलकुलेशन के अपने पास तीन मेथड है, वो एक है स्टम्प एनालिसिस, दूसरा स्टेम एनालिसिस और तीसरा है इंक्रीमेंट बोरर। इन तीनों को पढ़ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार आते हैं। पहला तो समझते हैं स्टंप क्या होता है कि जब कोई पेड़ काट देते हैं तो जो डंठल बचा रह जाता है इसी को हम बोलते हैं स्टंप। स्टंप एनालिसिस में करते क्या कि डंठल जब पेड़ कटता है तो थोड़ा ऊंच नीच होता है, इसे बिल्कुल साफ करके एक चिकना सा कर देते हैं, थोड़ा पानी वानी डाल देते हैं जिससे इसकी जो एनुअल रिंग है वो बिल्कुल साफ दिखने लगे। अब हम इसमें क्या करेंगे, जैसे ये बंदे यहाँ पर क्या कर रहे हैं, वो एक तो काउंट करेंगे कि इसकी एनुअल रिंग कितनी है। तो अगर आपको एनुअल रिंग पता पड़ जाए और इसका डायमीटर पता पड़ जाए तो आप बता सकते हो कि इसकी एज के साथ इसका कितना डायमीटर है, मतलब इस डायमीटर का प्लांट बनने के लिए कितनी एज की ज़रूरत है। एक तो ये बात पता पड़ जाएगी। दूसरा क्या है कि मान के चलो इसकी जो रिंग है उनकी मोटाई पतलाई में थोड़ा फ़र्क होता है। देखो जैसे प्लांट ग्रोथ कर रहा होगा, किसी साल सूखा पड़ गया तो उस साल की ग्रोथ उसकी कम बनी होगी, किसी साल अच्छी परफॉर्म कर दी तो उस साल ग्रोथ बड़ी बनी होगी। तो इसकी जो ग्रोथ है उसको भी हम देख करके समझ सकते हैं कि इसके प्लांट की जो पास्ट जो हिस्ट्री है वो कैसी रही होगी। इसके साथ और क्या निकाल सकते हैं हम, इसकी बार्क की थिकनेस देख सकते हैं। तो ये रहा अपना स्टंप एनालिसिस। इसमें और नोट्स में पढ़ लो कि समझ में आ जाएगा, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। दूसरा होता है स्टेम एनालिसिस। देखो स्टंप एनालिसिस में हम केवल यही चीज़ देख सकते हैं कि उसकी डायमीटर क्या है, एज क्या है। बेसिकली हम इससे देख के ये नहीं बता सकते कि आखिर प्लांट का वॉल्यूम क्या रहा होगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास वॉल्यूम निकालने के लिए एक तो टेपरिंग का डाटा चाहिए और दूसरा चाहिए हाइट, जो यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, स्टंप को देख के नहीं बता सकते हैं। दूसरा होता है स्टेम एनालिसिस। स्टेम एनालिसिस में क्या करेंगे कि जैसे कोई पेड़ है, हमने पहले उसकी हाइट नाप ली, हाइट के बाद हम उसे काट देते हैं। काट के ऐसे तीन-तीन मीटर के हमने ऐसे लॉग बना लिए।
और फिर इन लॉगों का हम पूरा का पूरा वॉल्यूम कैलकुलेट करेंगे। जैसे ये एक लॉग है तो हम इसका वॉल्यूम कैलकुलेट कर लेंगे मिड डायमीटर वगैरह से, लंबाई से मल्टीप्लाई करके। इसके इस सेक्शन में और इस सेक्शन में कितने एनुअल रिंग है उसे भी काउंट करेंगे। तो जब किसी ट्री के बारे में आपको पूरा डाटा मालूम है कि उसकी हाइट कितनी है, उसमें किस हाइट पर कितने एनुअल रिंग्स हैं, यानी कि रेट ऑफ टेपरिंग कितनी है, तो आप उसका वॉल्यूम निकाल सकते हो बिल्कुल। तो स्टेम एनालिसिस में वो सब कर सकते हैं जो हम स्टम्प एनालिसिस में करते हैं। जो यहाँ पर करते हैं स्टम्प में, वो तो स्टेम में कर ही सकते हैं। इसके साथ साथ स्टेम एनालिसिस में हम वॉल्यूम भी मेजर कर सकते हैं। अब एक थर्ड मुद्दा आ जाता है, वो है इंक्रीमेंट बोरिंग का। जो वही है प्रेसलर इंक्रीमेंट बोरर है, वही है। इसमें एक ये हैंडल हो गया और एक्सट्रैक्टर हो गया। इसमें करते कुछ नहीं है, किसी की अगर एज निकालनी है या कोई ग्रोथ परफॉर्म करनी है तो इसे लेके जाते हैं और उसमें ड्रिल कर देते हैं, और ड्रिल करके जो मैटर निकाला उसकी, खासकर जो एनुअल रिंग है, उनको काउंट करके अपन बता देते हैं कि इसकी आखिर एज कितनी है। क्योंकि आपके पास एनुअल रिंग आ गई खड़े हुए पेड़ की, तो एनुअल रिंग देख करके आप ये भी बता सकते हो कि इसकी किस एज पे इसके साथ सूखा पड़ा है या बाढ़ आई है या क्या कंडीशन रही इस पेड़ के साथ। दूसरा, क्योंकि पेड़ की जो परफॉर्मेंस है वो इन्वायरमेंट के हिसाब से होती है। अगर आपके पास सपोज तीन हज़ार या चार हज़ार पुराना पेड़ मिल जाए तो आप पुरानी एनुअल रिंग को देख करके या उनकी एनुअल रिंग के जो कंपोजिशन है उसको भी देख करके आप बता सकते हो कि उस टाइम पे इन्वायरमेंट कैसा रहा होगा। तो ये सब इंक्रीमेंट बोरर के काम है। यहाँ पर इंक्रीमेंट बोरर के बाद अपना जो टॉपिक है वो बेसिकली ख़त्म हो जाता है।